नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा मीन राशि शनि देव कवच, शनि कवच जिसको बोला जाता है। और ये पर्टिकुलर खास करके साढ़े साती के लिए ही होता है और हम यहाँ आपके लिए पेश कर रहे हैं कैसे आपको इसको इम्प्लीमेंट करना है, काम में लेना है, इसके लिए बात करेंगे। क्योंकि मीन राशि को अभी साढ़े साती का पड़ाव चालू होने वाला है। सत्रह एक 2023 को सुबह साढ़े सात बजे ए एम को शनि अपनी मकर राशि को छोड़कर आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में कुंभ राशि में भ्रमण करने वाले हैं। और ये जो राशि भ्रमण है वो करीबन आपको साढ़े सात, पहले ढाई साल, फिर ढाई साल और फिर ढाई साल, इसको पनौती बोलते हैं। साढ़े साती, साढ़े साती एक ऐसा विषय है, ऐसा सब्जेक्ट है जिससे आपको थोड़ा डरना ज़रूरी है। Precaution is better than cure. आपको बहुत ही संभल के सोच के आगे बढ़ना है, क्योंकि साढ़े साती में प्रॉब्लम, समस्या क्रिएट हो सकती है। आपकी जन्म कुंडली कैसी है उसके ऊपर ज़्यादा दारोमदार रहेगा। लेकिन फिर भी साढ़े साती राशि से जब भी मीन राशि, मतलब कोई भी राशि से ट्वेल्थ हाउस में शनि आते हैं तो साढ़े साती का निर्माण होता है। सिचुएशन बहुत अलग बन जाती है उस टाइम पे। आप आदमी को राजा में से रंक बना देना का काम इस पीरियड में होता है। साढ़े सात साल ऐसे निकालना, जिन जिन व्यक्तियों ने निकाल है, जो जो राशियों ने, आप उनको संपर्क करके जानकारी ले सकते हैं। धनु राशि से लेकर मकर राशि से लेकर कुंभ राशि, इन सभी ने वो पड़ाव पास किया है साढ़े सात साल का। तो साढ़े सात साल बहुत डिफिकल्ट, बहुत प्रॉब्लमेटिक रहते हैं, क्यों कि यहाँ सिचुएशन आपने सोची नहीं, उससे विपरीत आ सकती है, उससे आपको अलग हिसाब में बैठना पड़ सकता है। जीवन में संघर्ष, समस्या, तकलीफ, समस्या, ये सब प्रॉब्लम आपको फेस करने पड़ सकते हैं। ये ज़्यादातर डिपेंड रहेगा आपकी जन्म कुंडली के ऊपर, लेकिन ये तय है कि कुछ तो घटना बनने वाली है, कुछ तो आपकी मूवमेंट आने वाली है जीवन में, कुछ उतार चढ़ाव आपके जीवन में होने वाले हैं। तो इसके लिए ये शनि कवच आपको रखना ज़रूरी है। ये शनि कवच जो है आपको बहुत ही यूज़फुल होगा ये सिचुएशन के अंदर। आपको उसको एक पेपर्स के अंदर, जैसे पूरा ब्लैंक पेपर आता है उसके ऊपर कोई लाइनिंग नहीं होनी चाहिए, वाइट पूरा उससे, जैसे ये बोर्ड वाइट दिख रहा है आपको, वैसा पेपर लो आप, ज़्यादा मतलब आ, बहुत ही छोटा नहीं और ज़्यादा बड़ा भी नहीं, लेकिन स्मॉल साइज़ का, जिससे आप अपने पॉकेट में है, बैग में है, अपने घर में है, उसको रख सको आसानी से। तो यहाँ ये जो मैंने कवच तैयार किया है, ये यंत्र कवच बोला जाता है। तो ये टेबल जो है उसको आपको ड्रॉ करना है। सबसे पहले जैसे ये क्यूब्स बनाने हैं नाइन, उस हिसाब से क्यूब बनाइए। फिर पाँच तीन टोटल होता है आठ, यहाँ सिक्स टू टोटल होता है आठ और एट is equal to उसका भी टोटल होता है आठ, और यहाँ लाइन में ज़ीरो आने चाहिए। ये कवच का मेन पॉइंट है। एक तो नंबर आठ होने चाहिए टोटल और यहाँ ज़ीरो लास्ट में होने चाहिए। इससे जो आपकी तकलीफ़ है, जो समस्या है, वो काफ़ी हद तक आपको कम होते हुए नज़र आएंगे। जो प्रॉब्लम आप फेस करने वाले हो उसमें आपको काफ़ी हिम्मत, काफ़ी आपको शक्ति और काफ़ी आपको ताकत मिलेगी और प्रॉब्लम, समस्या आपके आए बराबर एकदम से गायब जैसे हो जाएंगे। इतनी आपको समस्या फेस करने को नहीं मिलेगी। ये मामूली कवच नहीं है। आपको लग रहा है ये खाली नंबर से क्या होगा। बहुत सारे लोग हमें कमेंट्स में लिखते हैं आप ऐसे बोल बच्चन हो, आप ये हो, आप हमारा आपको बोलने का कोई मतलब नहीं है, हमको आपको गुमराह करने का मतलब नहीं है। हमारा आपको खाली सजेशन देना है, करना नहीं करना वो आपके हाथ में है। लेकिन ये तय है कि इस सब सिचुएशन से आपके प्रॉब्लम में काफ़ी हद तक उसमें कटौती आएगी, का, काफ़ी हद तक आपके प्रॉब्लम हल होते हुए नज़र आएंगे। क्योंकि शनि कवच है, शनि देव, शनि महाराज इतने शिस्त और इतने पर्टिकुलर्स हैं जो कभी भी कोई भी चीज़ इधर उधर चलाते नहीं हैं। इसलिए ये सब चीज़ें देखिए, उसको मैसेज पहले आपको बोला ये सब ड्रॉ करना है, फिर आपको यहाँ शन निकला है और शन लिखा है। शन और शनि का मतलब होता है जो धीरे चलने वाले हैं, बहुत ही धीरे चलते हैं शनिदेव। सबसे जितनी राशि है, जितने भी प्लैनेट्स है, वो सब पर्टिकुलर थोड़े थोड़े टाइम के लिए रहते हैं। जैसे मैंने आगे बहुत एक्सप्लेन किया है, बुध है वो 24 दिन 28 30 दिन रहता है, शुक्र भी वैसे ही 28 दिन रहता है, गुरु महाराज साल भर रहते हैं, मंगल डेढ़ महीना 45 डेज रहते हैं, सूर्य चंद्र, सूर्य भी एक महीना रहते हैं, चंद्र सवा दो दिन रहते हैं। लेकिन शनि ही एक ऐसे प्लेनेट है जो ढाई साल करीबन 30 महीना एक राशि में परिभ्रमण करते हैं। सबसे लंबे टाइम तक वो धीरे धीरे चलते हैं, उनकी गति बहुत स्लो है, उनको पंगुम भी बोला जाता है। उनके पाँव में चोट लगी है और जो पाँव में चोट लगी है उसके हिसाब से वो चप्पल का दान को इम्पोर्टेंस दिया जाता है और वो धीरे धीरे चलते हैं और धीरे धीरे चल के आपको जीवन के सभी पड़ाव को पार कैसे करना वो आपको सिखाते हैं। लेकिन आज की सिचुएशन में सब व्यक्ति एक जैसे नहीं रहते हैं, सब लोग इतना ये सब चीज़ों को सहन नहीं कर पाते कि इनके लिए फिर ऐसे कवच रहते हैं, ऐसे कुछ उपाय रहते हैं जिससे आप प्रॉब्लम समस्या को एकदम आसानी से झेल सको, आसानी से वो उसको फेस कर सको और आने वाले टाइम को आप संवार सको। यहाँ आपको इस हिसाब से कोई भी कम्युनिटी से आप बिलोंग करते हैं उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप ये करोगे तो आपको कोई नेगेटिव रिजल्ट नहीं मिलेगा, अच्छा ही मिलेगा, क्योंकि शनिदेव कोई ये ग्रह कोई कम्युनिटी को बिलोंग नहीं करते, सबके लिए ग्रह एक ही है। आप कोई भी कास्ट से आते हो, आप कोई भी कम्युनिटी से आते हो, आप कोई भी धर्म को बिलोंग करते हो, लेकिन सबके लिए ये एक जैसा ही फल होगा। इसलिए यहाँ आपको शन निकला है, ऊपर शनि कवच लिखना है, ब्लैक पेन से लिखना है और सैन्य लिखना है यहाँ भी, और आपको इस हिसाब से पूरा टेबल ड्रॉ करना है। शनिवार के दिन, शनिवार के दिन ये प्रयोग जो है वो आपको रात में करना है। रात में स-, मतलब सात बजे के बाद, संध्या काल में सात बजे से लेकर नौ बजे के बीच में आपको ये एक्सपेरिमेंट करना, मतलब ये जो कवच है उसको ड्रॉ करना है। फिर उसको ड्रॉ करने के बाद आपको काले कपड़े के अंदर, ब्लैक कपड़े के अंदर वो पेपर्स को रख देना है, उसको फोल्ड कर देना है और ओम शन शनिश्चराय नमः, ओम शन शनिश्चराय नमः, ओम शन शनिश्चराय नमः आपको कम से कम 21 बार, 21 बार ब्लैक पेन से लिखना है और 21 बार आपको बोलना है। और बोलने के बाद वो फोल्ड करके आपको आपके साथ हमेशा रखना है, या फिर आपके जहाँ कबोर्ड है, आपका जहाँ ये सब चीज़ें रखते हो, जहाँ उस जगह पे आपको ये कवच रखना है। जहाँ आपका कपबोर्ड है, जहाँ आपके कपड़े रहते हैं, जहाँ आपके सब चीज़ें रहती हैं, ऑफिस है या घर है, जहाँ भी आप रख सकते हो तो वहाँ आप रखिए। साथ में पॉकेट में भी रख सकते हैं, दूसरा एक कवच बना के, दो कवच भी बना के रखते हैं तो भी बढ़िया रहेगा, कोई नुकसान नहीं है इसमें। और ये कवच से आपको काफ़ी हद तक अच्छे आपको रिजल्ट मिलते हुए नज़र आएंगे, क्योंकि ये शनि कवच है और शनि कवच रखने से, उसका ये उपाय करने से आपके काफ़ी प्रॉब्लम समस्या आप धीरे-धीरे हल होते हुए नज़र आएंगे। ब्लैक पेन से लिखना है, पूरा प्लेन पेपर चाहिए, उसके ऊपर ये टेबल ड्रॉ करना है, उसको ब्लैक कपड़े में रखना है। शनिवार के दिन शाम को सात बजे से नौ बजे तक के बीच में ये प्रयोग करना है और साथ में आपको वो अपने साथ भी रख सकते हैं, ऑफिस में रख सकते हैं, अलमारी में, मतलब कोई भी डेस्कटॉप के अंदर रख सकते हैं, जहां किसी का ध्यान नहीं जाता है, जहां किसी का हाथ नहीं लगता है। पर्टिकुलर आपकी जो मीन राशि है तो आपको कपबोर्ड में, आपके ड्रोवर में आप रख सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी प्रॉब्लम समस्या जो फेस होने वाली है उसमें राहत शांति आपको मिलती हुई नज़र आएगी। यहाँ इस हिसाब से आप उसको ड्रॉ कीजिए, शन लिखिए, वहाँ शन्य लिखिए। कोई भी कम्युनिटी से आप बिलोंग करते हैं तो भी आप ग्रह कोई कम्युनिटी को जानते नहीं, वो खाली अपना धर्म निभाते हैं, अपना रोल निभाते हैं। इसलिए आप कोई भी कम्युनिटी, कोई भी धर्म से बिलोंग करते हो, ये चीज़ आप कर सकते हो, चाहे कहाँ भी आप इंडिया में रहो, बाहर रहो, कोई भी देश में रहो, लेकिन ये आपको बहुत अच्छा कारगर साबित होगा। इससे आपके काफ़ी प्रॉब्लम समस्या हल होते हुए नज़र आएंगे। अच्छे रहो, बढ़िया रहो और खूब आगे बढ़ो।